इतना कड़वा ना बने कि लोग आपको थूक दें, और लाइफ में इतना मीठा भी ना बने कि लोग आपको निगल जाएं। हेलो साथियों, मैं rajkumar YADAV आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel PVR study में। उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई लिखाई एकदम बढ़िया चल रही है। SUPER TET स्पेशली मैथ चल रही थी। ये जो टॉपिक है, ये जो चैप्टर का सिलेबस है, मतलब इस कोर्स का, ये SUPER TET के अलावा और भी जो परीक्षाएं हैं, टीचर भर्ती परीक्षा, चाहे वो किसी भी राज्य के है, चाहे वो हरियाणा का रीट है, एमपी TET है, यूपी TET है, बिहार TET है, सबके लिए है, ठीक है। क्योंकि नंबर सिस्टम जो चल रहा है, संख्या पद्धति, ये कॉमन चैप्टर है। एसएससी वाले बच्चे हैं उनके लिए भी सही है। यूपी पुलिस एसआई या बिहार पुलिस या एमपी पुलिस, किसी भी मतलब कोई भी आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो तो सबके लिए है, क्योंकि नंबर सिस्टम संख्या पद्धति सब में आता है, ठीक है। क्वेश्चन का लेवल थोड़ा मोड़ा इधर उधर हो जाता बस। आइए पहला क्वेश्चन टॉपिक आपका जो चल रहा था उसमें आपका अगला टाइप चलेगा, ठीक है, जिसमें योग व अंतर पर आधारित प्रश्न है। चौथा टाइप है ये, टाइपिंग ने मास्टर ने चौदह नंबर डाल दिया है, ठीक है। भाग पर आधारित प्रश्न पढ़ रहे थे। क्वेश्चन बहुत आसान है। कह रहा इक्यावन में कौन सी छोटी से छोटी संख्या घटा दिया जाए कि जो संख्या बचे वो आठ से पूर्णतः विभाज्य हो, यानी what is the number we can subtract into 51। English में ऐसे बोलेंगे ना कि जो संख्या है वो एट से कंप्लीटली डिविजिबल हो। इसका ट्रिक बहुत आसान है, आप में से कोई बताएगा आंसर? वेरी गुड अनुराधा, ठीक है, हरिश्याम, अजय सिंह, पवन, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर है तीन। जानते हो क्या होता है? घटाई जाने वाली संख्या शेषफल होती है, जो शेषफल आएगा वही घटा देंगे बस। देखो कैसे भैया, 51 है ना, नंबर क्या है? 51 है, तो ले लो 51। आठ से भाग देने के बाद बोल रहा था, तो एट सिक्स जा फोर्टी एट, घटाओगे तीन आएगा। आप ये सोचो कि अगर तीन ना आया होता शेषफल तो हम कह सकते थे कि आठ से पूर्णतः विभाज्य है। जैसे देखिए एक मिनट, अगर मैं इसमें भाग दिया होता तो जीरो शेषफल आया ना, हम कह सकते हैं कि आठ से 56 कंप्लीटली डिविजिबल है। क्यों? क्योंकि शेषफल जीरो आ रहा है। तो वैसे अगर ये जीरो शेषफल आ जाता तो हम क्या कहते कि आठ से पूर्णतः विभाजित है, है ना। तो क्वेश्चन में कह रहा है कि वो कौन सी छोटी से छोटी संख्या अगर हम घटा दिए होते तो जो संख्या आती वो आठ से पूर्णतः विभाजित होती। तो भाई सिंपल सा बात है, इसमें से क्या घटाएंगे? तीन, ठीक है। चाहे तो लिख लो आप, घटाई जाने वाली संख्या बराबर तीन, शेषफल, सॉरी सभी के लिए, ठीक है, घटाई जाने वाली संख्या बराबर शेषफल, बस ये ट्रिक है। समझ में आया? ये छोटा सा सवाल इसलिए दिया जिससे आप बड़े बड़े सवाल में अटके नहीं, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताइएगा, आपके सामने आया है, ये बताओ कि 110 में से कौन सी छोटी से छोटी संख्या घटा दें, 110 से कौन सी छोटी से छोटी संख्या घटा दें कि जो संख्या बचे वो 12 से पूर्णतः विभाजित हो। बताओ 110 से क्या घटाएं?
वेरी गुड प्रतीक, बहुत अच्छे। लवकुश, ठीक है। अर्पिता यादव, अंकुत, अंकुश, ठीक है। आइए देखिए, समझिए आगे। बहुत आसान है, सिंपल है, इससे भाग करेंगे। बारह फत्ते एक सौ आठ ना, ट्वेल्व से बन जा, एक सौ आठ तो नहीं होता है। बताइए कितना होता है? बारह छंग बहत्तर, बारह फत्ते चौरासी होता है, लेकिन ये सात बार नहीं जाएगा, और ज़्यादा जाएगा मुझे लगता है, क्योंकि बारह दाम में एक सौ बीस होता है, नौ बार तो जाएगा नहीं, कि जाएगा? जाएगा। यानी बारह नवैया एक सौ आठ होगा, घटाओगे आएगा दो, यानी वो आंसर होगा दो। अगर एक सौ दस से दो घटा देंगे तो जो आएगा वो पूर्णतः विभाजित होगा किससे? बारह से। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, कह रहा कि चार अंकों की वो अधिकतम संख्या बताइए जो 98 से पूर्णतः विभाजित हो। बहुत आसान है, चार अंकों की संख्या। क्वेश्चन ध्यान से समझिए क्या कहता है, ऑप्शन आप लोग बताइए क्या हो सकता है। भाई अगर मैं आपको ऑप्शन दूं, ऑप्शन इसी में से कोई सही है, एनीवन कोई बताएगा जल्दी से? हाँ फटाफट देख रहा हूं, वेरी गुड, बहुत अच्छे, चलो और कोई? ठीक है, नाम नहीं बोल रहा हूं, आगे देखिए। देखो इसमें बहुत सिंपल है, चार अंकों की अधिकतम संख्या बोल रहा है। बचपन में आपने पढ़ा था बड़ी से बड़ी संख्या, पढ़ा था ना, और छोटी से छोटी संख्या। तो मेरे भैया क्या होता है, बड़ी से बड़ी संख्या क्या होती है? चार अंक की बोल रहा तो चार बार नौ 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 लिख देंगे। अगर दो अंक की बड़ी से बड़ी संख्या या सबसे बड़ी संख्या बोले तो दो बार नौ हो जाएगा। उसी क्रम में अगर चार अंक की बोल रहा है तो चार अंक की बड़ी से बड़ी संख्या ये चार बार नौ हो जाएगी। कह रहा है कि इनमें से वो अधिकतम संख्या बताइए जो 98 से पूर्णतः विभाजित हो जाए। मतलब क्या घटाएं इसमें से, या फिर घटाने की बात तो बोल ही नहीं रहा है। ये सेंस पर आधारित क्वेश्चन है, थोड़ा अलग तरह का है ना। देखो क्या कहता है, ये नहीं कह रहा क्या घटाएं क्या जोड़ें, आपको खुद समझना है, घटाना है जोड़ना है। कह रहा है चार अंक की वो अधिकतम संख्या बताओ जो 98 से कट जाए। अब भैया इसमें ये नहीं कह रहा कि जोड़ दो घटा दो, कुछ भी कर सकते हो तुम, नोट में नीचे लिख दिया हूं अलग बात है, समझो। तो हमें क्या करना है, 98 से कंप्लीटली डिविजिबल करना है। क्वेश्चन में कह रहा है कि क्या घटाएं घटाएं या जोड़े, ऐसा पूछ ही नहीं रहा है। तो भैया हो पहले हम एक काम करेंगे, चार अंक की जो अधिकतम संख्या है पहले उसको लिखेंगे, बड़ी से बड़ी संख्या, इसको भाग करेंगे। इसको आप भाग करके देखिए, पहले 98 वन जा 98, वन आएगा ऊपर से 9। अब देखो इसमें भाग जाएगा नहीं कि जीरो बार जाएगा, करके देखो एक बार, जीरो बार जाएगा ना, नहीं जाएगा। ऊपर से उतार लो जो जो आ रहा हो, देखो ये क्या वन आया घटाने पर, एक बार भाग करके देखो, बहुत आसान है, सिंपल है। इसमें एक बार अगर आपने यहाँ पर नौ उतार लिया, अब इसमें भाग तो जा ही नहीं रहा है, जीरो बार जाएगा फिर। जीरो बार ले जाओगे तो क्या आएगा यहाँ पर, फिर घटाओगे फिर वही आ जाएगा। अब फिर वन बार जीरो बार ले जाने से कोई फ़ायदा है नहीं, ऊपर एक नौ बचा था इसको उतार लेंगे। अब दो बार जाएगा, दो अठे सोलह, दो नौ अठारह एक उन्नीस, घटाओगे दो आएगा ना, कितना आया दो। कह रहा था इस पूरी पूरी संख्या में से क्यों दो आएगा तीन आएगा यार, वैसे तो दो ही आ रहा है, काहे को दो आ रहा है, देखो एक बार, एक मिनट सॉरी, ये वाला नौ उतारोगे यहाँ ना मेरे भाई, क्या उतारोगे नौ, अब देखो तीन आएगा, ठीक है। आंसर क्या होगा, वो बड़ी से बड़ी संख्या जो चार अंक की होगी और 98 से विभाज्य भी हो जाए, उसके लिए आपको इस पूरा जो भी नंबर था उसमें से शेषफल घटा देना होगा, बस ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। एक सवाल ये भी बनता है कि गुरुजी 98 से विभाज्य हो जाए, क्या उसके लिए शेषफल घटाना ही जरूरी है? इसमें हम पंचानवे जोड़कर भी तो अट्ठानबे से पूर्णतः विभाजित कर सकते हैं ना। हाँ सही बात है। अगर हम इस पूरी संख्या में 95 जोड़ दें तब भी जो संख्या आएगी वो क्या होगी, पूर्णतः विभाज्य हो जाएगी अट्ठानबे से। लेकिन यहां मतलब समझना क्या होगा फिर, अगर हमने इसमें जोड़ दिया कितना 95, क्योंकि 95 कम पड़ रहा था, देखो समझो, तो ये नौ पाँच चौदह हासिल आया कितना एक, नौ नौ अठारह एक उन्नीस और नौ एक दस हासिल एक, नौ एक दस। अब ये चार अंक की रह ही नहीं गई, समझ रहे हो। अगर आप जोड़ करके प्राप्त करोगे तो ये संख्या पांच अंक में कूद जाएगी। और क्वेश्चन में कह रहा था कि चार अंक की बड़ी से बड़ी संख्या बताइए जो 98 से पूर्णतः विभाजित हो, तो घटा के निकालना एक तरीका है। अगर इसमें से हम शेषफल घटा देंगे तो जो आएगा इसको आप भाग करके देख लो, 102 बार जाएगा, पूरा पूरा यहीं कट जाएगा, ठीक है। समझ में आया, बात पक्की हो गई। तो ये था आपका क्वेश्चन करने का तरीका। इस तरह के प्रश्नों में साथियों आपको खुद सेंस लगाना होता है कि वो संख्या क्या होगी, मतलब घटा के मिलेगी या जोड़ के। जैसे एक छोटा सा सवाल और देख लीजिए आप लोग, ईमानदारी से देखिएगा प्यार से। हाँ, जैसे ये क्वेश्चन कह रहा है कि बड़ी से बड़ी अधिकतम संख्या जो अट्ठानबे से पूर्णतः विभाजित हो ना, अगर मैं इसमें रख दूं कि भैया अट्ठानबे से नहीं अठहत्तर से पूर्णतः विभाजित हो, आप बताओ, चलो अगर अठहत्तर से बोल दें तब आप लोग मुझे बताओगे कमेंट करके कि वो अधिकतम संख्या क्या होगी बड़ी से बड़ी चार अंक की जो 78 से कंप्लीटली डिविजिबल हो। सेम वैसे ही करना है आपको, 78 से भाग करना है, जो शेषफल आएगा उसे सब्ट्रैक्ट करके आपको यहाँ पर समझ लेना है, ठीक है। कोई डाउट नहीं किसी को, कमेंट के चक्कर में ना पढ़ें, पढ़ाई पे फोकस करें।
अगला नंबर क्वेश्चन देखिए ध्यान से। देखिए इसमें आपको अपने से सेंस लगाना है कि संख्या जो मिलेगी जोड़ के मिलेगी या घटा के मिलेगी। बहुत ही सिंपल है। कह रहा कि छह अंकों की वो छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए। Find the six digit smallest number who is completely divisible by eighty one. यानी छह अंक की वो छोटी से छोटी संख्या बताइए जो 81 से पूर्णतः विभाजित हो। तो सबसे पहले हम छोटी से छोटी संख्या के बारे में जानते हैं। साथियों, जितने अंक की छोटी से छोटी संख्या की बात बोलेगा उसको निकालने के लिए उसके आगे जितना वो बोला रहेगा उससे एक कम करके जीरो लगाएंगे, ठीक है। अगर छह अंक की संख्या बोल रहा है छोटी से छोटी तो हम वन के बाद पांच जीरो लगाएंगे। अगर तीन अंक की छोटी से छोटी संख्या बोल रहा है तो हम वन के बाद में क्या करेंगे, दो जीरो लगाएंगे। सिंपल है। कैसे देखो भैया, ये नंबर होता है नाइन्टी वन, ये होता है नाइन्टी नाइन ना, नाइन्टी नाइन के बाद वन हंड्रेड आता है। अब देखो नाइन्टी एट नाइन्टी नाइन दो अंक का था ना, नाइन्टी सेवन भी दो अंक का था, लेकिन जब तीन अंक यहीं से शुरू होता है ना, ये क्या है, तीन अंक की संख्या है। अब तक संख्याएं सभी दो अंक की थी, ठीक है। तो एक के बाद कितना जीरो है, दो जीरो ना, यानी तीन अंक की संख्या बनी तो कितना जीरो आया, दो जीरो। इसी तरह से एक सौ एक, एक सौ दो होगा, आगे ये नाइन नौ नौ सात, नौ नौ आठ होगा, नौ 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 होगा। फिर मेरे भाई जब एक हज़ार आएगा तो एक के बाद में तीन जीरो आएगा ना, आएगा ना। तो एक के बाद तीन जीरो का मतलब क्या है कि ये संख्याएं तीन तीन अंक की थी, यहाँ से चार अंक की संख्या शुरू हो गई, यानी चार अंक की संख्या अगर छोटी से छोटी निकालनी है तो एक के बाद में तीन जीरो लगेगा। समझ में आया। इसी तरह फिर छह अंक की संख्या निकालनी थी तो हमने क्या लगाए, पांच शून्य लगाए, ठीक है। अब कह रहा है कि वो छोटी से छोटी संख्या बताओ जो 81 से पूर्णतः यानी कंप्लीटली डिविजिबल हो। बहुत आसान है, सिंपल है, आइए देखते हैं। 81 से डिविजिबल की बात बोल रहा है तो पहले तो इनको 81 से भाग करो। 81 वन जा 81, ठीक है, इसमें से घटाओ मेरे भैया उन्नीस आएगा। ऊपर से एक जीरो उतार लिया। अब देखो दो बार जाएगा कि नहीं, एक बार करके बताओ मुझे, दो बार जाएगा ना, दो बार करके देखो तो दो एक कम दो, दो अठे सोलह, घटाओ दस में से दो गया आठ, इसमें से एक उधार, ये आठ, आठ में से छः गया दो, ट्वेंटी एट ना। अब देखो दो जीरो यहाँ यूज हो गया था, एक जीरो यहाँ हो गया, अब एक जीरो यहाँ उतार लो। अब कितनी बार जाएगा, अब देखो तो तीन बार जाएगा, ऊपर कोई डाउट होगा तो बता देना। तो तीन एकम तीन, तीन अठे चौबीस, यानी थ्री वन जा थ्री, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर। सब्ट्रैक्ट करोगे टेन में से, जब थ्री आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो सेवन आएगा, इसमें से एक कैरी गया था सेवन, सेवन से फोर गया तो थ्री, ठीक है, डन। अब आप जरा ध्यान दीजिए, इन दोनों जीरो में तो यहाँ भाग हुआ था, ये जीरो यहाँ उतरा था, ये जीरो यहाँ उतरा था, अभी एक जीरो बचा है। अब इसको आप भाग करोगे तो फोर टाइम जाएगा, तो फोर वन जा फोर फोर एट जा थर्टी टू, ये घटाएंगे छः, सात में से दो गया पाँच, यानी फिफ्टी सिक्स आया ना। कह रहा था मेरे भाई कि फिफ्टी सिक्स की फोर्टी सिक्स आएगा यार, एक मिनट देखो, इसमें से एक उधार गया था ना, तो ये फोर्टी सिक्स आएगा। कह रहा था कि इस पूरी पूरी संख्या में से क्या जोड़ें या क्या घटाएं, ऐसा कुछ नहीं कह रहा है। कह रहा है कि छह अंक की छोटी छोटी संख्या बताओ जो 81 से पूर्णतः विभाजित हो। तो 81 से पूर्णतः विभाजित ये होती, लेकिन यहाँ पर 46 क्या आ रहा है, शेषफल आ रहा है। अब इसको करने का दो तरीका है, या तो आप इस पूरी पूरी संख्या से 46 घटा दीजिए, तो अगर इसमें से हम 46 घटा देंगे यानी वो संख्या क्या आएगी, हम्म वो संख्या क्या होगी, शेषफल। घटाई जाने वाली संख्या क्या है, शेषफल है। इसमें से अगर घटा देंगे तो जो संख्या बचेगी वो क्या होगी, 81 से कंप्लीटली डिविजिबल होगी। कह रहा था कि छह अंक की छोटी छोटी संख्या बताओ जो 81 से पूर्णतः विभाजित हो। तो उसको निकालने के लिए इस तरह के क्वेश्चन में संख्या बराबर भाज्य माइनस शेषफल है, ये तरीका है। आप इसको भी करके देख लो। तो भैया भाज्य ये था आपका, छः अंक की निकालना था तो पाँच जीरो लगाना था, यानी एक लाख, इसमें से फोर्टी सिक्स घटा दिया, ठीक है भाई, फोर्टी सिक्स घटा दोगे एक लाख मतलब सौ हजार, फिर निन्यानवे हजार सब्ट्रैक्ट करके देखो एक बार, निन्यानवे हजार नौ पाँच चार ये आएगा, ठीक है। ये देखो पांच अंकी है कि छह अंकी है, ये पांच अंकी संख्या है, पांच अंकी संख्या है ना, यानी ये आंसर क्या है, गलत है। ये क्या है, गलत है। तब क्या होगा भैया, आप घटाने पे नहीं आया, गलत काहे को है, क्योंकि वो छह अंक की संख्या पूछा था। ये आठ से इक्यावन से कंप्लीटली डिविजिबल है, आप भाग करके देख लो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ये संख्या में गड़बड़ ये है कि मेरे भाई ये पांच अंकी है, छह अंकी नहीं है। तो फिर कैसे आएगा अगला आंसर, अगला आंसर आएगा, बता रहा हूं रुको। इसको भाग करोगे तो एक दो तीन चार आएगा, चाहे भाग करके देख लो, वन टू थ्री फोर इसका भागफल आएगा जब एट्टी वन से करोगे। दूसरा तरीका ये है कि हम इसमें क्या जोड़ दें कि 81 के बराबर हो जाए। भाई 81 अगर होता तो वन टाइम भाग चला जाता। तो सिंपल सा तरीका क्या है, भाजक माइनस शेष बराबर क्या आएगी, वो संख्या आएगी जो संख्या आप पूरी पूरी संख्या में जोड़ दोगे तो जो बनेगा वो 81 से कंप्लीटली डिविजिबल होगा। अब देखिए जोड़े जाने वाली संख्या क्या होगी, भाजक माइनस शेषफल। तो भाजक 81 है, शेषफल क्या है मेरे भैया 46 है, इसमें से घटाओगे 35 आएगा। यानी हम क्या करेंगे, एक लाख में से मतलब पैंतीस जोड़ देंगे। एक लाख में क्या करेंगे, पैंतीस जोड़ देंगे तो लास्ट में क्या आ जाएगा, इसमें पैंतीस आ जाएगा, यानी वन तीन बार जीरो पैंतीस। ये वो संख्या है जो छः अंक की भी है और ये 81 से कम्प्लीटली डिविजिबल है। तो ये हो गया सही आंसर कि वो छः अंक की छोटी से छोटी संख्या जो 81 से कम्प्लीटली डिविजिबल होगी is one triple zero thirty five. Note करिए, स्क्रीनशॉट लीजिए, आगे बढ़ते हैं। इसी क्वेश्चन पर आधारित एक मैं और क्वेश्चन दे रहा हूं, अब उसे ध्यान से सुनिए और करिएगा आप लोग, ठीक है। जैसे कहा जाए कि वो छोटी से छोटी संख्या बताइए, आपसे पूछा गया था जो 81 से कंप्लीटली डिविजिबल हो और वो छः अंक की हो ना, छः अंक की हो ना, स्मॉलेस्ट पूछा गया था ना। वैसे मैं आपसे एक क्वेश्चन करता हूं, आप ध्यान देना। अगर मैं कहूं कि चार अंक की वो छोटी से छोटी संख्या बताओ, कितने अंक की? चार अंकों की छोटी से छोटी संख्या, छोटी से छोटी संख्या चार अंक की जो 75 से पूर्णतः विभाज्य हो, इसको करना, ठीक है। फोर डिजिट की वो स्मॉलेस्ट नंबर बताओ जो 75 से कंप्लीटली डिविजिबल हो। आप सभी मुझे इसको करके बताओगे, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बहुत जल्दी आपके सामने आ रहा है। और हाँ, जो छात्र अगर इस वीडियो को यूट्यूब पर डेमो के रूप में देख पा रहे हैं तो वो गूगल प्ले स्टोर से आज ही डाउनलोड करें PVR study ऐप, और PVR study एप्लीकेशन में जा करके पूरा कोर्स को इनरोल कर लें, जिससे कि वो रेगुलर सातों दिन पढ़ पाए घर बैठे, ठीक है। क्योंकि यूट्यूब पर जब भी समय निकल पाता है हम तभी पढ़ा पाते हैं, रेगुलर नहीं पढ़ा पाते। अब टाइम बहुत मैनेज करना पड़ता है, एप्लीकेशन में सातों दिन पढ़ाते हैं। अब एक बहुत ही नया टॉपिक है नियरेस्ट, या फिर अगर हम बात करें निकटतम। ये निकटतम वाला क्या चीज़ है भाई, इसको भी समझिए थोड़ा सा। अगर वीडियो में कोई दिक्कत आएगी तो मुझे बता देना। देखिए साथियों, अगर मैं बोलूँ आपसे कि ये नंबर है 91, हाँ, या 89 ले लीजिए, 89, 91, 91, ये 92, 93, 94, ठीक है। अगर मैं आपसे कहूँ कि ये बताओ मेरे भैया कि जो नंबर है 90, ठीक है, ये 90 जो है ये नियरेस्ट किसके है, किसके नियरेस्ट है। अगर मैं एक नंबर 94 ले लूं और एक नंबर मैंने 98, 88 ले लिया, तो ये बताओ किसके पास में है, किससे नजदीक है, किससे दूर है। आप कहोगे गुरुजी ये 90 जो है 88 के तो जस्ट करीब है, पड़ोसी है इसका, क्योंकि इनके बीच में एक ही गैप है बस, और ये तो काफी दूर है, लंदन में है, तब ज्यादा जुगाड़ इन्हीं से लगेगा जो पास में है। देखो कैसे, तो इसका नियरेस्ट क्या होगा, नाइन ज़ीरो नाइन्टी का नियरेस्ट टेन क्या है? नाइन ज़ीरो नाइन्टी का नहीं, एट्टी एट का नियरेस्ट टेन क्या है? हंड्रेड है। समझ में आया? नियरेस्ट टेन का मतलब होता है जो दो अंक में आता है, लेकिन आपको नियरेस्ट टेन नहीं पढ़ना है, आपको कुछ और पढ़ना है, केवल मतलब समझ लीजिए बस, ठीक है। तो यानी नब्बे से ज़्यादा पास कौन है? एटी एट है ना, नाइन्टी फोर दूर है ना। वैसे अगर मैं कहूँ कि भैया ये बताओ सड़सठ, अड़सठ, उनहत्तर और सत्तर, हाँ इसमें हो गया इकहत्तर और एक बहत्तर। अब मुझे ये बताओ, अगर मैं कहूँ कि सत्तर के करीब कौन है, सत्तर के करीब ये बहत्तर है या सत्तर के करीब सड़सठ है, निकटतम कौन है बताओ? नाप लो लइके पटरी लोहा लंखड़ ना, सत्तर के ज्यादा करीब बहत्तर है, सड़सठ भी है लेकिन इसके बीच में दो गैप है, मतलब दो नंबर है, इसके बीच में एक है, तो ये ज्यादा नजदीक है, निकटतम है ना। तो ये कहानी है निकटतम की। आप पूरा कहानी समझिए जो क्वेश्चन सामने है। कह रहा कि थ्री एट थ्री फाइव के निकटतम यानी नियरेस्ट समापवर्तक वो संख्या बताइए जो 25 से पूर्णतः विभक्त हो, यानी जो ये नंबर दिया गया है इसके नियरेस्ट मतलब करीबी वो संख्या बताइए। जैसे कहते नहीं हमारा अंकल जी विधायक के करीबी हैं, हम्म, या मुख्यमंत्री के करीबी हैं, होती नहीं पावर, समझ रहे हो? तो वैसे क्या है यहाँ पर करीबी निकालना है। समापवर्तक वो बताइए, नियरेस्ट यानी समापवर्तक वो बताइए जो 25 से पूर्णतः विभक्त हो। ऐसे प्रश्नों में सबसे पहले भाग करते हैं, किससे? जिस संख्या का नियरेस्ट निकालना है उसको भाग करते हैं। भाग किससे करेंगे, किसमें करेंगे भैया? ये अड़तीस पैंतीस था, पच्चीस से बात हो रही थी, पच्चीस में भाग करेंगे, पच्चीस ये तीन, ऊपर से तीन उतार लीजिए, चार बार गया सौ, लेकिन ये पाँच बार जाएगा पूरा पूरा, तो वन ट्वेंटी फाइव आएगा, आठ आएगा, ऊपर से पाँच उतार लीजिए, तो पच्चीस दूना पचास, पच्चीस तीन पचहत्तर, घटाओगे दस आएगा ना। देखो इसमें दो तरीका है करने का, कितना आया दस। अब मैं तरीका बताता हूँ, आप थोड़ा सा गौर फरमाइएगा, समझिएगा। देखो मेरे भाई क्या कह रहा है, एक मिनट, हम्म समझना क्या कह रहा है। कह रहा है कि वो संख्या बताइए जो थर्टी एट और थर्टी फाइव के नियरेस्ट हो, करीब हो, ठीक है, समझिए, और पच्चीस से विभाज्य भी हो। ऐसा नहीं कि इसके नियरेस्ट अड़तीस पैंतीस के जो है चौबीस बता दोगे, ठीक है, जो भी है अड़तीस चौबीस, लेकिन वो आठ से कम्प्लीटली डिविजिबल भी होना चाहिए, मतलब पच्चीस से, सॉरी। तो पहले तो क्या करेंगे, भाग करेंगे। अब इसमें दो तरीका है, दोनों तरीका देख लो जो पसंद आए आपको। पहला मेथड क्या है, पहला मेथड है मेरे भाई कि भाज्य माइनस शेषफल कर दो। क्या? भाज्य माइनस शेष, भाज्य वो संख्या है जिसमें भाग किया गया अड़तीस पैंतीस, शेषफल आया दस, यानी ये क्या आया अड़तीस पच्चीस। अड़तीस पच्चीस आप देखो तो क्या है, वो नियरेस्ट संख्या है अड़तीस पैंतीस के, जो पच्चीस से पूर्णतः विभाजित होगी। चाहे तो आप भाग के देख लो, एक सौ तिरपन आएगा भाग दोगे, ठीक है। एक और तरीका है, वो क्या है, दूसरा तरीका है भाजक माइनस शेषफल। सेकेंड मेथड थोड़ा सा अलग है। सेकेंड मेथड क्या कह रहा है, भाजक माइनस शेषफल। तो मेरे भैया भाजक पच्चीस है, शेषफल दस है, घटाओगे कितना आएगा पंद्रह, और जो आएगा उसी को हम क्या करेंगे, उस भाज्य में जोड़ देंगे, तो वो संख्या हो जाएगी अड़तीस पैंतीस, इसमें पंद्रह जोड़ोगे, आपको पता है कि अगर इसमें दस जोड़ा गया था बाबुआ भैया, दस घटाया गया था, दस घटाया गया था तो अड़तीस पच्चीस आया था, अगर पंद्रह जोड़ेंगे तो इससे पांच कदम और आगे चला जाएगा, समझ रहे हो। तो ये अड़तीस पचास तो हो जाएगा, लेकिन अड़तीस पैंतीस की अगर हम बात करें, ये अड़तीस पैंतीस जो मेन सवाल था, और इसका एक जो आया था आपका जोड़ने वाला, ये घटाने वाला, आप ये देखो बीच वाली संख्या के ज़्यादा करीब कौन है, पड़ोसी कौन है भाई, अड़तीस पैंतीस के ज़्यादा करीब पच्चीस वाला है ना, पचास भी है लेकिन थोड़ा दूर है, ये गांव का है लेकिन पड़ोसी नहीं है। गांव का रहना अलग बात है, पड़ोसी होना अलग बात है। एक गांव में अगर पचास घर हैं, कोई पड़ोसन आपके घर के सामने रहती है, रोज आना जाना उठना बैठना दिखता रहता है, तो आप थोड़ा थोड़ा क्या होते हैं, मतलब जान पहचान के हो जाते हैं, हाँ भाई रोज बैठा रहता है, इसका कोई काम नहीं रहता है, हमारे बगल का ही तो है। लेकिन अगर वहीं कहीं दूर है घर, दो चार दस घर बाद है, तो हाँ देखे थे कभी दस दिन बाद जा रहे थे साइकिल लेके, लेकिन ये नहीं पता कि आज कहाँ रहते हैं आजकल, समझ रहे हो, होता है ना ऐसा। तो बस समझ में आया, इसमें से आपने भाव समझा कि इस तरह के प्रश्नों में जोड़ने घटाने पर दोनों दशा में आंसर आ सकता है। हाँ इसमें एक ट्रिक है, एक ट्रिक भी बताऊंगा, सुनिए ध्यान से सुन लीजिए। इसमें ट्रिक ये है कि दोनों चीज ना करना पड़े, जोड़ना घटाने वाला नहीं, लंबा हो जाएगा परीक्षा में। तो आप देखेंगे जो शेषफल है वो भाजक के आधे से ज्यादा है या कम है। भाजक कितना है पच्चीस ना, शेषफल कितना था दस, तो ये बताओ कि पच्चीस का आधे से ज्यादा है दस क्या नहीं है ना, क्योंकि पच्चीस का आधा साढ़े बारह होगा और आधे से ज्यादा का मतलब तेरह या चौदह शेषफल होना चाहिए था। तो अगर शेषफल आधे से ज्यादा है, ठीक है, एक बटा दो से अधिक है किसके, भाजक के, तो हमेशा क्या आएगा, जोड़ने पर आएगा। और अगर शेषफल कम है, मतलब भाजक के आधे से कम है, भाजक यहाँ पर पच्चीस है, देखो ये पच्चीस के आधे से कम है, पच्चीस का आधा बारह, साढ़े बारह होगा, साढ़े बारह से भी कम है क्योंकि दस है, ठीक है। अगर ये छोटा शेषफल है तो हमेशा क्या करेंगे, जोड़ने पर नहीं आएगा, घटाने पर आएगा। समझ में आया? हाँ, घटाने पर आएगा। जैसे देखो अभी आया था नहीं था घटाने पे, तो शेषफल अगर बहुत छोटा है तो घटाने पे आएगा, नहीं जोड़ने पे आएगा। अब देखिए अगला पांचवा नंबर कह रहा है कि 4580 के निकटतम यानी नियरेस्ट वो संख्या बताइए जो 37 से कंप्लीटली डिविजिबल हो। बहुत आसान है, 4580 के नियरेस्ट वो संख्या बताइए जो 37 से कंप्लीटली डिविजिबल हो। तो 4580 जो है इसको पहले आप सैंतीस से भाग करेंगे, ठीक है। अगर शेषफल सैंतीस के आधा से ज्यादा आए, सैंतीस का आधा मतलब 18.5 यानी साढ़े अठारह से ज्यादा अगर शेषफल आ रहा है तो वो संख्या क्या आएगी, जोड़ने पर आएगी, नहीं तो घटाने पर आएगी। इसको करके आप लोग बताओगे हम्म के निकटतम वो संख्या बताइए जो 37 से कंप्लीटली डिविजिबल हो। इसका ऑप्शन देख लीजिए, पहले ऑप्शन है, आप लोग इसमें चुन के बताएंगे। अभी मैं नाम देख रहा हूं जो कमेंट कर रहे हैं, ठीक है, मैं सबका नाम देख रहा हूं, टेंशन नहीं लेना आप, ठीक है, वेरी गुड। आप लोग इसको ट्राई करेंगे जैसे मैंने बताया। बहुत से बच्चे जो रेगुलर इस क्लास में जुड़ते हैं उनका नाम मैं जरूर बोलता हूं। जैसे उनका नाम है लालू यादव, सुप्रिया, आसफा परवीन, प्रियंका श्रीवास्तव, अमर, दिनेश केवट, अजय कुमार और अनुराधा। ये ऐसे स्टूडेंट हैं जो SUPER TET के स्पेशली स्टूडेंट हैं और ये हर एक क्लास में जुड़ते हैं। अगर आप भी रोज़ हमारे साथ क्लास में आएंगे तो आपका भी नाम बोलेंगे। पंकज पाठक जी, आपका भी कमेंट आ रहा है। तो आज का ये क्लास यहीं पे ख़त्म करते हैं। उम्मीद है कि कम समय में आपने बहुत कुछ सीखा। इन्हीं उम्मीदों के साथ मिलेंगे अगली क्लास में। हर एक क्लास को ऑनलाइन देखें, कोई शेयर मतलब अपने दोस्तों को शेयर करिए खूब दबा के। अगर आप यूट्यूब पर डेमो देख पा रहे हैं, अगर आप एप्लीकेशन में हैं तो नोट्स बनाइए रेगुलर, और डेली सातों दिन पढ़ने के लिए PVR study app download करिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया होगा, जिससे आप हर दिन पढ़ पाएं। क्योंकि यूट्यूब पर कुछ ही क्लास हो पाती है जब टाइम बच पाता है। एप्लीकेशन में फास्ट और कम समय में बेहतरीन सुविधा मिलेगी। डाउट पूछने के लिए पर्सनली हमारा व्हाट्सअप नंबर मिलेगा। ये नंबर जो है वो ऑफिशियल नंबर है, हमारा नंबर नहीं है, ठीक है। रिप्लाई आपको करेंगे, टीम की तरफ से आता है, लेकिन अगर आप ज्वाइन करते हैं तो हमारा नंबर आपको मिलता है। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत थैंक यू पूरा क्लास देखने के लिए, पूरा टाइम देने के लिए आपको प्रेम पूर्वक दिल की गहराइयों से ढेर सारा थैंक यू।